Hello everyone, welcome to DICS। आज का ये जो Video है वो स्पेसिफिकली CSAT से डील करने के लिए बनाया गया है। यूपीएससी की Prelims 2023 is very near, बहुत कम दिन बच गए हैं उसको। तो आप सबके मन में एक दुविधा होगी कि ये CSAT की नैया को हम कैसे पार करें। देखिए, जीएस में आप अगर मेहनत करेंगे तो वो जायज़ भी है। जायज़ इसलिए है क्योंकि जीएस के जो मार्क्स हैं, जो स्कोर है जीएस का, वो काउंट होने वाला है कट ऑफ के अंदर। तो मेजॉरिटी स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि सिर्फ जीएस पे फोकस करते हैं बहुत ज़्यादा और CSAT को इग्नोर करते हैं ऑलमोस्ट। तो ये Video उन बच्चों के लिए है कि जिनको CSAT से डर लगता है, अभी तक जिन लोगों ने CSAT को इग्नोर किया है, उसको ठीक से कवर नहीं कर पाए हैं और कवर करने के बाद भी उनका स्कोर पूरे पेपर में 50-60 नंबर से ऊपर नहीं आता है। ठीक है, तो CSAT को कैसे हम डील करें CSAT से, तो उसके बारे में ये Video है। Let us begin. देखिए, CSAT का जो पेपर है वो तीन हिस्सों में डिवाइड होता है। तीन सेगमेंट्स हैं या सब सेगमेंट्स हैं CSAT की। पहला सेगमेंट जिसको हम कहते हैं कॉम्प्रहेंशन, दूसरा सेगमेंट जिसको हम कहते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, और तीसरा सेगमेंट जिसको हम कहते हैं लॉजिकल रीजनिंग। ठीक है, तीन सेगमेंट है CSAT के। बहुत सारे बच्चों का एक सेगमेंट अच्छा होता है और बाकी के दो सेगमेंट वीक होते हैं। जैसे personally if I speak of myself, तो मेरा कॉम्प्रहेंशन अच्छा है, quantitative aptitude and logical reasoning थोड़ा सा वीक है। तो जो आपका स्ट्रॉन्ग सेगमेंट है आपको सबसे पहले उसको करना चाहिए, उसके जो भी क्वेश्चंस हैं वो आप सबसे पहले अटेम्प्ट कर लीजिए। ठीक है, सो अगर हम थंब रूल्स की बात करें, जो थंब रूल्स आपको CSAT crack करने में हेल्प करने वाले हैं वो क्या है? सबसे पहला थंब रूल है आइडेंटिफाई your strong area. आपका जो स्ट्रॉन्ग एरिया है वो आप आइडेंटिफाई कर लीजिए। कॉम्प्रहेंशन अगर आपका स्ट्रॉन्ग एरिया है तो सबसे पहले आप कॉम्प्रहेंशन के क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे। अगर क्वांट आपका स्ट्रॉन्ग एरिया है तो पहले आप वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, और लॉजिकल आपका स्ट्रॉन्ग एरिया है तो पहले आप वो अटेम्प्ट करेंगे। ठीक है ना। ये ये करने का रीजन क्या है? ये करने का रीजन ये है कि जब आप पेपर शुरू कर रहे होते हैं तो आपकी एनर्जी लेवल, आपका स्टैमिना ज्यादा होता है, तो उस टाइम पे आप अपने स्ट्रॉन्ग एरिया को सबसे पहले कर लीजिए, जिससे उसमें आप 80 टू 90% एक्यूरेसी के साथ क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकें।
ठीक है, जो वीकर एरियाज हैं उसमें वैसे भी आपके कम क्वेश्चन अटेम्प्ट होने वाले हैं या आपके आंसर्स में गलतियां होने वाली हैं, तो उसको आप बाद में रखिए, बाद के लिए रखिए। ठीक है, तो स्ट्रॉन्ग एरिया सबसे पहले हम करेंगे। दूसरा जो थंब रूल है CSAT को crack करने का वो ये है कि डिवाइड your time properly. आपको अपना टाइम, जो दो घंटे का टाइम मिलता है आपको CSAT के पेपर के लिए, वो आपको ठीक से डिवाइड करना पड़ेगा। डिवाइड करने से मेरा मतलब क्या है कि आप जानते हैं CSAT में 80 क्वेश्चंस आते हैं, 80 क्वेश्चंस के लिए आपको दो घंटे का टाइम मिलता है, मतलब 120 मिनट। 120 मिनट के अंदर आपको 80 क्वेश्चंस करने हैं। सो ऑन एन एवरेज 1.5 मिनट आपको मिल रहे हैं फॉर वन क्वेश्चन। ठीक है, 1.5 मिनट पर क्वेश्चन। ये 1.5 मिनट पर क्वेश्चन हर एक सेगमेंट में एप्लीकेबल होना चाहिए, चाहे वो स्ट्रॉन्ग एरिया है आपका या वीक एरिया है। तो अगर आप कॉम्प्रहेंशन के क्वेश्चन सॉल्व करने बैठे हैं तो 1.5 मिनट पर क्वेश्चन से ज्यादा नहीं लगना चाहिए, ना ही यहां पे लगना चाहिए 1.5 मिनट पर क्वेश्चन से ज्यादा, और यहां पे भी 1.5 मिनट पर क्वेश्चन। ऐसा नहीं कि ये सर मेरा स्ट्रॉन्ग एरिया है तो इसमें मैं थ्री मिनट पर क्वेश्चन या फोर मिनट पर क्वेश्चन भी स्ट्रेच करूं, ये गलत स्ट्रैटेजी है। ये गलत स्ट्रैटेजी इसलिए है क्योंकि कॉम्प्रहेंशन में या क्वांट में या लॉजिकल कितना भी स्ट्रॉन्ग एरिया हो, कहीं ना कहीं कमी रह ही जाती है। अगर कॉम्प्रहेंशन में थर्टी क्वेश्चंस हैं, थर्टी क्वेश्चन में से सारे के सारे सही नहीं होने वाले हैं आपके, आपके शायद बीस या पच्चीस क्वेश्चंस ही सही होंगे, बाकी के मार्क्स आपको कहां से फैच करने पड़ेंगे? लॉजिकल रीजनिंग में से और क्वांट में से। तो वो हम कब कर पाएंगे? वो हम तब कर पाएंगे जब यहां पे टाइम अवेलेबल है हमारे पास। अगर आपने बहुत ज्यादा टाइम किसी एक एरिया पे या किसी एक क्वेश्चन पे स्पेंड कर दिया तो समझ लीजिए कि आपकी नैया डूब गई। हम लोग जो है वो थोड़े से इमोशनल बीइंग होते हैं, तो सपोज मैथ्स मेरा स्ट्रांग है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, मैंने इंजीनियरिंग किया है, तो मुझे क्या लगता है कि मैथ्स के सारे क्वेश्चन मुझसे अटेम्प्ट होंगे ही होंगे। सो मैं एक क्वेश्चन करना शुरू करता हूं पेपर के अंदर और दो मिनट होते हैं लेकिन वो क्वेश्चन मुझसे सॉल्व नहीं हो रहा है, तो मैं उसको अपने दिल पे ले लेता हूं और उसी क्वेश्चन पे चार मिनट, पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट तक स्पेंड कर लेता हूं, एंड then I realise कि what blunder I am making. तो ये रियलाइजेशन आप पहले से ही करके रखिए कि भाई मुझे डेढ़ मिनट या मैक्स टू मैक्स दो मिनट, उससे ज्यादा किसी भी क्वेश्चन पे स्पेंड नहीं करना है। अगर डेढ़ दो मिनट के अंदर भी आंसर नहीं आ रहा है, मतलब वो क्वेश्चन आपसे एग्जामिन हॉल, एग्जामिनेशन हॉल में सॉल्व नहीं होगा, आप उस क्वेश्चन को छोड़ दीजिए और आगे बढ़िए। ये डिसीजन अगर आप ले पा रहे हैं अच्छे से, मतलब CSAT आपका क्लियर होगा।
ठीक है, तो CSAT क्लियर करने के लिए ये डिसीजन बहुत जरूरी है। CSAT देखने में बहुत आसान लगता है कि भी सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर है, दो सौ नंबर में से हमें सिर्फ 66.67 लाने हैं, लेकिन day by day UPSC is making it more difficult for you to pass that CSAT paper. और जिस जिन लोगों ने भी प्रीवियस अटेम्प्ट्स दिए हैं आप उनसे बात कर लीजिए, अगर आपने खुद ने दिया है तो आप खुद भी रियलाइज करेंगे कि CSAT का पेपर बहुत ट्रिकी आता जा रहा है day by day, year by year. इसीलिए CSAT में आपको ये चीज ध्यान रखनी है, time management is very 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 important. Time management बहुत जरूरी है, ठीक है ना। तीसरा थंब रूल क्या है? तीसरा थंब रूल ये है कि you have to ensure at least two to three reading of the whole paper. जो दो घंटे का समय मिलता है आपको एग्जाम के लिए, उस दो घंटे के टाइम में आपको इस तरीके से पेपर को पढ़ना है या टाइम मैनेजमेंट करना है कि सारे क्वेश्चंस एटलीस्ट दो बार या तीन बार आप पढ़ चुके हैं या आपकी नजरों के सामने से जा चुके हैं। उसका कारण क्या है कि सपोज आप अगर टाइम मैनेजमेंट ठीक नहीं है आपका, आपने कुछ स्टार्टिंग के क्वेश्चंस में बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड कर लिया, तो होगा क्या कि आप सिर्फ 40 या 45 नंबर के क्वेश्चन तक ही सिमट के रह जाएंगे, बाकी पीछे वाले क्वेश्चंस आप पढ़ ही नहीं पाएंगे क्योंकि टाइम नहीं है आपके पास। और ऐसा हो सकता है कि बाद के जो क्वेश्चंस है वो काफी इजी हैं, पहले के क्वेश्चन डिफिकल्ट थे। यूपीएससी भी जानती है कि हम सब में एक फ्लॉ होता है, और वो फ्लॉ ये है कि स्टार्टिंग के जो क्वेश्चंस हैं उसमें हम बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड करते हैं और जो पीछे वाले क्वेश्चंस हैं उनके लिए हमारे पास टाइम नहीं बचता है। तो this is not a good quality of an aspirant और would to be civil servant. तो आप जिस सर्विस के लिए एस्पायर कर रहे हैं उसमें ये क्वालिटी आपके पास होनी चाहिए कि आपको इमोशनल नहीं होना है, आपको रैशनल बन के काम करना है और प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट करना है। प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट में एक तो पर क्वेश्चन आप ध्यान रखिए और दूसरी बात आप ध्यान रखिए कि पूरा पेपर एटलीस्ट आप दो बार पढ़ पा रहे हैं, क्योंकि कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि जो आपने फर्स्ट रीडिंग जब किया तो आपको लगा कि नहीं ये क्वेश्चन मुझसे नहीं होगा, let us skip it. लेकिन जब आप सेकंड रीडिंग करते हैं, सेकंड रीडिंग में शायद वो क्वेश्चन आपको समझ में आ जाए और उसका आंसर आप अटेम्प्ट कर पाए। ठीक है, तो एटलीस्ट दो रीडिंग तो हर एक क्वेश्चन की होनी ही चाहिए, उस तरीके से आपको टाइम मैनेज करना है। जो 80 क्वेश्चंस हैं, 80 क्वेश्चंस आपके नजरों के सामने से जाने ही चाहिए। अगर आप बाहर आके ये बोल रहे हैं कि लास्ट के 10 क्वेश्चन मुझे पढ़ने का समय नहीं मिला, मतलब आपने गलती की है, बहुत बड़ा ब्लंडर किया है। क्योंकि लास्ट के 10 क्वेश्चंस ही अगर बहुत सिंपल आ गए होते तो क्या करेंगे आप?
ठीक है, एक एक नंबर, एक एक क्वेश्चन यहां पे इंपॉर्टेंट है। कुछ लोग पूछते हैं कि सर मुझे sir ideal attempt number of questions कितने करने चाहिए, तो I would suggest कि अगर आपका एक्यूरेसी लेवल अच्छा है तो 50 से 55 क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, उससे ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है, ज्यादा तुक्के मारने की जरूरत नहीं है। अगर आप 50 से 55 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आपका CSAT हो जाएगा, अगर एक्यूरेसी लेवल हमारा ठीक ठाक है तो। एक्यूरेसी लेवल ठीक ठाक होना चाहिए। अब कुछ लोग बोल रहे हैं सर एक्यूरेसी लेवल मेरा बहुत वीक है, मैं तुक्के ही तुक्के मारता हूं, तो फिर भाई आपको 65 क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करने पड़ सकते हैं पास होने के लिए। लेकिन अगर आपका एक्यूरेसी लेवल अच्छा है तो एटलीस्ट 50 से 55 क्वेश्चंस के आसपास अटेम्प्ट करेंगे तो CSAT क्लियर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ठीक है, एक और बात का ध्यान रखिए यहां पे, कॉम्प्रहेंशन आजकल ऐसा आ रहा है कि जिसमें आप कितनी भी कोशिश कर लें हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ आप आंसर नहीं कर पाएंगे उसको। ठीक है, तो I would suggest कि कंप्लीटली कॉम्प्रहेंशन पे रिलाय होके एग्जाम हॉल में मत जाइए, थोड़े से क्वांट और लॉजिकल के क्वेश्चंस की भी अच्छी प्रैक्टिस कर लीजिए, जो कॉमन क्वेश्चंस आते रहते हैं, जैसे फैमिली के ऊपर क्वेश्चंस आते रहते हैं लॉजिकल रीजनिंग के अंदर, सिटिंग अरेंजमेंट के ऊपर क्वेश्चंस आते रहते हैं, क्वांट के अंदर टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस पे आते रहते हैं, टाइम एंड वर्क पे आते रहते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस पे आते रहते हैं, सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट के कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो they are very simple questions. तो जो सिंपल क्वेश्चंस हैं एटलीस्ट वो तो हम अटेम्प्ट कर पाए यहाँ पे क्वांट और लॉजिकल रीजनिंग में। तो ऐसे एरियाज अभी आइडेंटिफाई कर लीजिए कि जो आपको लगता है कि भाई सिंपल क्वेश्चंस आएंगे उसमें से और आते हैं, और वो थोड़ा सा मैं रिवीजन अगर प्रॉपरली करूं या प्रैक्टिस प्रॉपरली करूं तो वो क्वेश्चन मैं अटेम्प्ट कर सकता हूं या कर सकती हूं। तो उनको आप बार बार रिवाइज करिए, उन फॉर्मूलाज को या उसके सॉल्व करने के तरीके को, ठीक है ना। तो इस तरीके से या ये अप्रोच फॉलो करके हम CSAT को क्रैक कर सकते हैं। In the last I just want to say कि don't carry the baggage of GS paper when you enter the hall for CSAT paper. ठीक है, जीएस पेपर आपका कैसा भी गया है उसका बैगेज लोड कैरी करके CSAT के पेपर में मत जाइएगा। जीएस का पेपर अगर खराब हुआ है और उसके लोड के चक्कर में या उसके स्ट्रेस के चक्कर में आप CSAT का पेपर भी बिगाड़ेंगे तो आप बहुत बड़ा ब्लंडर कर रहे हैं, गलती कर रहे हैं। क्योंकि ऐसा हो सकता है कि जीएस का आपका पेपर निकल जाए, कट ऑफ क्रैक हो रहा हो, लेकिन CSAT में आप कट ऑफ क्रॉस नहीं कर पाए हैं या क्वालिफाइंग मार्क्स क्रॉस नहीं कर पाए हैं। तो don't carry baggage of GS paper into CSAT paper. ठीक है, जीएस पेपर कैसा भी जाए आप CSAT के पेपर में इत्मीनान से अपना पेपर दीजिए विदाउट एनी स्ट्रेस। ठीक है, इस यूपीएससी एग्जामिनेशन में चिंता जो है वो चिता समान होती है, तो चिंता बिल्कुल नहीं करनी है, स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लेना है। आपको एग्जाम से एक या दो दिन पहले अपना स्लीप साइकिल ठीक कर लेना है। अगर आप रात के राजा या रानी हैं, रात को जगते हैं, पढ़ते हैं, तो उसको बंद कर दीजिए। जितना जल्दी हो सके दिन में पढ़ना और रात को सोना वो शुरू कर लीजिए, ठीक है। एंजाइटी बिल्कुल कम कर लीजिए, नर्वसनेस बिल्कुल कम कर लीजिए। एग्जाम से पहले अच्छी नींद लेकर जाइए, अच्छी हेल्थ में जाइए, तो आपका पेपर जीएस हो या CSAT दोनों अच्छे जाएंगे, ठीक है। On that note I will end my discussion. अगर ये Video देखकर आपके मन में कोई भी डाउट वगैरह आते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में डाउट पोस्ट करिए, will try to answer it, ठीक है। Thank you and best of luck.